पंजाब के मुख्यमंतरी भगवंत मान गुर्वार को शादी करने जा रहे हैं अर्तारिस साल के भगवंत मान की ये दूसरी शादी है भगवंत मान जिस लड़की से शादी करने जा रहे हैं उनकी जानकारी भी अब सामने आने लगी है ये शादी भगवंत मान अपने बहन और मा की पसंद की लड़की से करने जा रहे हैं आखिर कौन है वो लड़की इस रिपोर्ट में आप देखे इस लड़की से शादी करने जा रहे हैं उस लड़की की तस्वीर भी सामने आ चुकी है इतना ही नहीं जो लड़की भगवंत मान की दुलहनिया बनने जा रही है उनका नाम डॉक्टर गुरप्रीत कोर है ये शादी गुरवार को चंडिगर में होने जा रही है और इस शादी में खुद अर्विंद केजरिवाल भी हिस्सा लेने वाले है पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान का 2016 में अपनी पहली पतनी इंदरप्रीत कोर से तलाख हो गया था उनके दो बच्चे हैं जो भगवंत मान की पहली पतनी के साथ अमेरिका में रहते हैं लेकिन अब तलाख के साथ साल बाद भगवंत मान ने दोबारा अपनी जिन्दगी नए सिरे से शुरू करने का फैसला किया बताय जा रहा है कि बगवंत मान की माँ चाहती हैं कि वो अपना घर बसाएं इसलिए उनकी माँ और बहन ने खुद मान के लिए लड़की चुनी है बगवंत मान डॉक्टर गुर्पीत कोर के साथ घर में ही प्राइवेट समारों में शादी करेंगे इसमें सिर्फ परिवार वाले लोग ही शामिल होंगे बगवंत मान 2011 में राजनीती में आये थे वो 2014 में पहली बार आमादमी पार्टी के टिकट पर संगरूर से सांसत बने थे कब उनकी पत्नी इंदरजीत कोर भी उनके प्रचार में नजर आई थी अलाकि दोनों का 2015 में तलाख हो गया था भगवंत मान ने 2019 में भी संगरूर से चुनाव जीता लेकिन 2022 में वो आमादमी पार्टी की ओर से पंजाब में सीयम उमिद्वार बने उनके नित्रुतु में पार्टी को प्रचंड बहूबत मिला भगवंत मान ने 16 मार्च 2022 को पंजाब के सीयम के तोर पर शपत ली इस दोरान उनके बेटे और बेटी भी कारेक्टर में शामिल हुए थे भगवंत मान ने कहा था कि वो राजनीती की वज़े से परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए उनकी पत्नी ने उनसे दूरी बना ली इतना ही नहीं तलाग के बाद उन्होंने सोशल मीडिया पर पोस्ट भी लिखा इसमें उन्होंने कहा था कि उन्होंने पंजाब को अपने परिवार से उपर चुना राजनीती के लिए वो पत्नी से अलग हो रहे हैं लेकिन आप देखना दिल्चस्प होने वाला है कि भगवंत मान की दूसरी पत्नी कितना लखी साबित होती है Bureau Report R9 News